चंदन ने पंडित रामफल से थोड़ी पूजा विधि, हवन वगैरह की विद्या सीखी और एक दिन पंडित रामफल से बोला,
पंडित जी, बहुत हो गया। मैं जितनी मर्ज़ी अच्छी पूजा पाठ की विद्या सीख लूँ, फिर भी लोग आपको याद करते हैं। मुझे तो सब नाई का बेटा ही बोलते हैं। यहाँ रहकर तो मेरा कुछ नहीं होने वाला। मैं अब दूसरे गाँव जा रहा हूँ। वहीं रहकर पूजा पाठ का कार्य करूँगा। कम से कम कुछ पैसे तो आएँगे। क्या तू दूसरे गाँव जाकर पंडित बनेगा? तू एक नाई का बेटा होकर पंडित का काम करेगा। तुझसे नहीं होने वाला। कुछ दिनों में ही वापस आ जाएगा। जा, जाता है तो जा। मैं तो चला दूसरे गाँव। अब कुछ ना कुछ मुझे सोचना ही होगा, ताकि धनराशि बराबर आती रहे। थक गया हूँ। कुछ देर कहीं पर रुककर आराम कर लेता हूँ। इस भेष में तो कोई भी मुझे दो घड़ी भी नहीं रुकने दे। मुझे कोई तरकीब लगानी होगी।
चंदन एक पंडित का भेस बनाकर घर का द्वार खटखटाता है।
अ, बड़ी दूर से आया हूँ। क्या मैं कुछ देर आपके घर में विश्राम कर सकता हूँ? बिल्कुल पंडित जी, आप मेरे घर पधारे, मेरा अहोभाग्य है। आइए भीतर आइए, यहाँ विराजिए। मैं आपके लिए कुछ खाने का प्रबंध करता हूँ। जो भी प्रेम पूर्वक खिला दीजिए, मैं सब कुछ खा लेता हूँ। ये लीजिए पंडित जी, भोजन ग्रहण कीजिए। कमला पंडित जी के लिए खीरे का रायता और ले आओ। भोजन तो बहुत स्वादिष्ट है, आनंद आ गया है।
कुछ देर बाद व्यक्ति की बहन और जीजाजी अपनी बेटी के साथ आ जाते हैं।
ये बहुत पहुँचे हुए पंडित हैं, आज ही हमारे गाँव आए हैं।
भैया, जरा इधर आओ।
क्या हुआ बहन?
देखने में पंडित जी बड़े सुलझे हुए इंसान लग रहे हैं। क्यों ना हम अपनी विमला के लिए इनसे बात करें? हमारी विमला के काले रंग की वजह से कोई भी शादी के लिए हाँ नहीं करता। अगर ये मान जाते हैं तो हमारी लड़की का घर बस जाएगा। भैया, तुम बात करके देखो।
कोशिश करता हूँ, बाकी तो उनके स्वभाव पर निर्भर करता है कि मानेंगे या नहीं। पंडित जी, ये मेरी भांजी विमला है। कोई भी इसके रंग की वजह से इससे विवाह करने को तैयार नहीं होता। यदि आप, वो मैं सोच रहा था कि कि आप एक महान पंडित दिखाई पड़ते हैं, यदि आप मेरी भांजी के साथ विवाह कर लें तो हमारे ऊपर बड़ा उपकार होगा। आ, वैसे तो मुझे कोई ऐतराज नहीं है, पर मैं ये शादी कैसे कर सकता हूँ? मेरा तो कोई घर न ठिकाना है। विवाह के पश्चात मैं आपकी भांजी को कहाँ रखूँगा? उसकी चिंता आप मत कीजिए। मेरा दो मंजिला घर है। बिमला मेरी इकलौती संतान है। हमारे बाद सब कुछ इसका ही है। लगता है तरकीब काम कर गई। ठीक है, मैं विवाह के लिए तैयार हूँ। फिर मुझे कोई आपत्ति नहीं है।
चंदन की शादी बिमला के साथ हो जाती है और वो घर जमाई बनकर आराम से वहाँ रहने लगता है।
देख बिमला, मैंने तुझसे विवाह करके तेरे ऊपर एहसान किया है। तुझे मेरी खूब सेवा करनी होगी। जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही करना। चलो, मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है। आ, मेरे पैर दबाओ।
जरा सी भी मेरी सेवा में चूक हुई तो मुझे दूसरा विवाह करते देर नहीं लगेगी। मुझ जैसे नामी पंडित से कोई भी उच्च घराना अपनी कन्या का विवाह कर देगा।
और फिर चंदन एक नामी पंडित बनकर गाँव वालों को ऐसे ही बेवकूफ़ बनाने लगा। एक दिन
पंडित जी, पता नहीं मेरे हाथों कल रात में अनर्थ हो गया। कल रात में जब सोया हुआ था, नींद में मेरा पैर माँ लक्ष्मी के मंदिर की तरफ़ चला गया और मंदिर में रखा कलश नीचे गिर गया। मेरी पत्नी ने कहा कि माँ लक्ष्मी हमसे रूठ जाएँगी, इसलिए आपसे कोई उपाय पूछा हूँ। भूल तो हुई है, पर तुम चिंता मत करो, इसका उपाय मेरे पास है। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए एक पूजा करनी होगी। बस इक्कीस हज़ार रुपए का चढ़ावा, चावल, चीनी और तेल, ये कुछ सामान माँ लक्ष्मी के नाम का तुम मुझे दे देना। मैं तुम्हारी तरफ़ से पूजा कर दूँगा और फिर माँ लक्ष्मी की नाराज़गी दूर हो जाएगी। ठीक है पंडित जी, मैं व्यवस्था करता हूँ। लगता है तीर सीधा निशाने पर लगा है। <laughs>
चंदन नाई अपनी चतुराई से रोज़ाना कोई ना कोई मुर्गा फांसी लेता था। एक दिन चंदन जब घर की ओर आ रहा था,
यहाँ इतनी लंबी लाइन क्यों लगी है? क्या बात है भाई, यहाँ भीड़ क्यों है? बहुत पहुँचे हुए कोई ज्योतिषी हैं जो हाथों की रेखाएँ देखकर बता देते हैं आपकी किस्मत के बारे में। अच्छा ये बात है। क्यों ना मैं भी अपना हाथ इस ज्योतिषी को दिखा दूँ? वैसे हर्षी क्या है? आचार्य जी, जरा मेरा हाथ देखकर बताइए कि मेरी रेखाओं में क्या लिखा है। तुम्हारे हाथ की रेखाएँ तो बहुत अच्छी हैं, जैसे तुम्हारा भाग्य पूरी तरह से तुम्हारा साथ दे रहा हो। मैंने तुम्हें कहीं देखा है, तुम्हारा चेहरा कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है। हाँ, याद आया, तुम तो वीरपुर गाँव के चंदन नाई हो ना? मैंने तुम्हें वहीं किसी की हजामत बनाते हुए देखा था। अरे आचार्य जी, आचार्य जी, धीरे बोलिए, धीरे, तेज मत बोलिए, यहाँ पर मुझे कोई नहीं जानता। यहाँ पर सब मुझे एक नामी पंडित समझते हैं। हाँ, आप अपना मुँह बंद रखिए, बदले में मैं आपको पचास रुपए दूँगा। बस पचास रुपए? ये तो बहुत कम है। ठीक है, ये लो सौ रुपए। अब आप अपना मुँह बंद रखो, किसी से कुछ मत कहना।
चंदन ज्योतिष को सौ रुपए देकर घर आ जाता है। उधर विमला अपनी माँ के साथ उस ज्योतिष के पास हाथ दिखाने जाती है। आचार्य जी, ये मेरी बेटी विमला है। इसका पति इसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता। कुछ उपाय बताइए।
क्या नाम है तुम्हारे पति का?
जी, मेरे पति का नाम चंदन शर्मा है। वो इस गाँव के माने हुए पंडित हैं।
अच्छा, चंदन शर्मा।
समझो काम हो गया। मैं तुम्हें एक ऐसा मंत्र बताऊँगा जिसको पढ़ने के बाद तुम्हारा पति तुम्हारी ओर खींचा चला आएगा। बस हाथ में एक उस्तरा लेकर यह मंत्र बोल देना। तुम्हारा पति तुम्हारे बस में हो जाएगा। एक ही बार में भीगी बिल्ली बन जाएगा।
ज्योतिषाचार्य विमला के कानों में कोई मंत्र बताता है, जिसे सुनकर विमला बहुत खुश होती है और घर आ जाती है।
हाँ ब्राह्मण की बेटी जा मेरे लिए पानी लेकर आ और गरम गरम पूरी और आलू की सब्ज़ी भी बना। मुझे बहुत भूख लगी है।
अभी लाई जी।
क्या कर रही हो? ये क्या है? ये क्या उठा कर ला रही है? उस तरह तेरे हाथ में कैसे आया?
ज्योतिष ने बोला, नाई का बेटा ब्राह्मण के घर पर ब्राह्मण बनकर छुपकर बैठा और वो है सबसे बड़ा झूठा।
अरे, ये सब तुम्हें किसने बताया?
ज्योतिष ने मेरा हाथ देकर ये सब मुझे बोलने के लिए बोला।
सर्वनाश, ये ज्योतिषी तो मुझसे भी चतुर निकला। मेरे से सौ रुपए भी ले लिए और सब कुछ उगल भी दिया। वो जो भी बोला है, तुमने अगर ये बात किसी को बताई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इतना बुरा हाल करूँगा तुम्हारा कि तुम याद रखोगी हाँ।
मैंने आपका क्या बिगाड़ा है जो आप मुझे ये सब बोल रहे हो और गुस्सा हो रहे हो? अगर आप मेरे ऊपर चिल्लाए या गुस्सा किया तो मैं दोबारा फिर से वही बोलूँगी। ज्योतिष ने बोला, नाई का बेटा ब्राह्मण के घर में ब्राह्मण बनकर छुप कर बैठा, वो सबसे बड़ा झूठा। मैं ये बात सबको बता दूँगी, सबको बोल दूँगी।
बिल्कुल चुप चुप चुप, यही चुप हो जाओ। अगर ये बात गाँव के लोगों को पता चल गई तो वो मुझे बहुत मारेंगे, पीटेंगे, मेरे हाथ पैर तोड़ देंगे। अरे नहीं नहीं, मैं तो बस यूँ ही तुमसे मज़ाक कर रहा था। तुम तो मेरी प्यारी विम्मू हो, विम्मू। मैं क्या तुम पर कभी गुस्सा कर सकता हूँ, है? कर सकता हूँ, बताओ।
ज्योतिष ने तो बड़ा अच्छा मंत्र बताया है। सुनिए जी, मैं पूरा दिन काम करके थक जाती हूँ। मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है। मैं बहुत थक गई हूँ।
ठीक है ठीक है, मैं तुम्हारा सारा काम कर दूँगा, ठीक है?
मेरे पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। पैर बहुत दुख रहे हैं। आप मेरे पैर दबा दीजिए ना।
बस इतनी सी बात। लाओ लाओ, मैं तुम्हारे पैर दबा देता हूँ, विम्मू।
हाँ हाँ थोड़ा अच्छे से, प्यार से दबाइए। मेरी एड़ियों में भी बहुत दर्द है। ये मंत्र तो वाकई में बहुत ही चमत्कारी है। भला हो उस ज्योतिष का, उसने तो मुझे कमाल का मंत्र बता दिया। पर इस मंत्र का मतलब क्या है? ऐसा क्या है इस मंत्र में जो ये एक ही बार में काबू में आ गए? विमला और उसके माता पिता ज्योतिष के बताए मंत्र को अभी तक समझ नहीं पाए थे, पर कुल मिलाकर तीनों खुश थे।
Thanks for watching.